नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel A S academy में। दोस्तों, मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग तीन की सेकंड काउंसलिंग का इंतजार कर रहे सभी छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में अब डीपीआई द्वारा रोस्टर जारी कर दिया है सेकंड काउंसलिंग के लिए। आप लोग देख रहे होंगे दो मई दो हज़ार तेईस यानी आज की ही यह न्यूज है, मतलब उन्होंने आज ये रोस्टर जारी किया है। प्राथमिक शिक्षक पदों पर नियुक्ति हेतु काउंसलिंग के दिशा निर्देश उन्होंने जारी कर दिए हैं। ये बात बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें अच्छी बात यह है कि बहुत जल्दी ये प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और बहुत ही जल्दी खत्म होगी और आप लोगों को नियुक्ति भी बहुत जल्दी मिल जाएगी। लेकिन इस भर्ती की बात करें, यह साढ़े सात हज़ार पदों पर हो रही है, लेकिन ऐसा सरकार को नहीं करना चाहिए। साढ़े सात हज़ार पदों से यदि ज़्यादा पर करते हैं तो उम्मीद जताई जाती है कि अधिक से अधिक छात्रों को इसमें ज्वाइनिंग मिल सके, क्योंकि यदि साढ़े सात हज़ार पद होते हैं तो यह ऊंट के मुँह में जीरे के समान है। आप इस बात को समझ सकते हैं सभी लोग। देखिएगा, अपन इसके बारे में जरा जानकारी देखते हैं। प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा दो हज़ार बीस में निर्धारित जो प्रतिशत के साथ उत्तीर्ण अभ्यर्थी प्राथमिक शिक्षक के भर्ती हेतु रिक्त पदों हेतु जो भी नियुक्ति की जा रही है ये आरंभ हो जाएगी बहुत जल्दी। इसका नीचे मैं आपको शेड्यूल भी बता देता हूँ, कौन सा कब क्या होगा, वो सब चीज़ें जानकारी देते हैं। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लेना, इसको पढ़ने से इतना कोई फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन जो महत्वपूर्ण बात है वो हमें जानना ये ज़रूरी है कि अधिक से अधिक पदों पर भर्ती हो तो ज़्यादा अच्छी बात है। और वेटिंग लिस्ट है, वेटिंग लिस्ट तो क्लियर होगी ही होगी। उसके साथ साथ में जो लोग ऐसे हैं कि अतिथि शिक्षकों के लिए भी बहुत अच्छी बात है कि अतिथि शिक्षकों के लिए इसमें टिक लगाने के लिए उन्होंने डिटेल दे दी है कि अतिथि शिक्षक कब से कब तक इसमें अपना जो सर्टिफिकेट के लिए टिक मार्क कर सकते हैं। आयु की बात करेंगे तो न्यूनतम आयु दोस्तों आपको सभी को पता होगा इक्कीस वर्ष से अधिकतम आयु सब चीज़ें दी गई हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है। ये पूरी एज it is उस समय भी दी गई थी, इस समय भी दी गई। अब हम जो मेन महत्वपूर्ण बात करेंगे, ये तो रूल बुक में सब चीज़ें दी गई हैं, आपने पहले भी पढ़ ली होंगी। जो हमारे काम की चीज़ है और वो सब चीज़ें हैं वो बहुत ज़रूरी है, उनको हमें जानना ज़रूरी है। हमारे काम की चीज़ है ये, इसको देखें जो अपने काम की चीज़ है। अतिथि जो है, अतिथि की श्रेणी में आने वाले आवेदकों के चिन्हांकन हेतु पंजीयन चार मई दो हज़ार तेईस से लेके आठ मई दो हज़ार तेईस यानी चार तारीख से लेके आठ तारीख तक अतिथि शिक्षक यदि आप हैं तो आप इसमें टिक कर सकते हैं। एमपी ऑनलाइन द्वारा रिक्तियों के आधार पर मेरिट क्रम में दस्तावेज सत्यापन हेतु अभ्यर्थियों की सूची तैयार कर अपलोड करना, यानी मई दो हज़ार तेईस में। अब इसमें डेट नहीं दी गई है, लेकिन इतना है कि मई में आपकी यह मेरिट सूची जारी कर दी जाएगी कि किस किस स्टूडेंट्स को इसमें दस्तावेज सत्यापन के लिए अपलोड करना है। दस्तावेज सत्यापन सूची में सम्मिलित अभ्यर्थियों द्वारा दस्तावेजों को अपलोड करना मई एवं जून में, यहाँ भी डेट नहीं दी गई है कि किस तारीख को होगा, लेकिन मई से लेके जून में ये आपका दस्तावेज सत्यापन के लिए अपलोड करना, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। जिला स्तर पर अभिलेखों का सत्यापन, जो जिले में आपका सत्यापन होगा वो जून में होगा, तो आप मान के चलिएगा मई के लास्ट में और जून के फर्स्ट वीक में आपको ये सारी प्रक्रिया हो जाएगी। जून में आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। सत्यापन उपरांत सूची का जो प्रकाशन है, मतलब आपको किस जगह पे आपको ज्वाइनिंग करनी है, किस स्कूल में आपको पदस्थापना मिली है, तो ये आपकी जुलाई में बिल्कुल हो जाएगी। तो अब आप मान के चलें कि अगस्त में फाइनली आपको क्या मिल जाएगी, ज्वाइनिंग मिल जाएगी। तो ये बहुत अच्छी खबर है और आज की अनुभा श्रीवास्तव आयुक्त लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा निकाली गई है। इसमें अब हम बात करेंगे दस्तावेजों की कि कौन-कौन से दस्तावेज आपको लेके जाना है। तो याद रखिएगा, प्राथमिक शिक्षक पद हेतु अभ्यर्थियों द्वारा अपलोड किए जाने वाले आवश्यक दस्तावेज, आपको दसवीं की मार्कशीट ले जानी है क्योंकि उसमें डेट ऑफ बर्थ होती है और डेट ऑफ बर्थ मिलान करना बहुत जरूरी है। बारहवीं की अंकसूची भी लेके जानी है। स्नातक उपाधि की अंकसूची सभी सेमेस्टर और सभी वर्षों की, यदि सेमेस्टर वाइज है तो सेमेस्टर की सभी चाहिए, और यदि आपकी जो वार्षिक वाली एग्जाम होती है उसकी है तो उसके भी चाहिए। बीएड की अंकसूची सभी सेमेस्टर सभी वर्षों की, डीएलएड की अंकसूची सेमेस्टर अथवा समस्त वर्षों की, आपके पास बीएड हो डीएड हो उन सभी की आपको मार्कशीट लगेगी। आरक्षण का लाभ प्राप्त करने वाले अनु जो भी अभ्यर्थी हैं, अनुसूचित जाति जनजाति के हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग के हैं, आर्थिक वर्ग से कमजोर ईडब्ल्यूएस के लोग हैं, उन सभी को मध्य प्रदेश में जो भी समक्ष अधिकारी हैं उनके द्वारा जो नवीनीकरण डिजिटल प्रमाण पत्र हो उसी को लगेगा, वो बहुत ज़रूरी है। यदि वो नहीं हो पाएगा तो आपका काम नहीं होगा। मध्य प्रदेश का स्थायी निवास प्रमाण पत्र नहीं, आरक्षण का लाभ लेने की स्थिति में यदि आपको है तो आपको मध्य प्रदेश का निवास प्रमाण पत्र होना जरूरी है। अतिथि शिक्षक हैं तो आपको उसका अनुभव प्रमाण पत्र लगेगा। आप यदि दिव्यांग हैं तो आपको दिव्यांगता का सर्टिफिकेट लगेगा। भूतपूर्व सैनिक है तो उसका भूतपूर्व सैनिक का, यानी एक्स सर्विसमैन। आयु छूट संबंधी यदि आपको लगता है कि आयु में हमें छूट चाहिए तो समकक्ष जो अधिकारी हैं उसके दिशा निर्देश के अनुसार ही आपको उसमें छूट मिलेगी। उपनाम परिवर्तन की स्थिति में शपथ पत्र, नाम एवं उपनाम दोनों परिवर्तन की स्थिति में राजपत्र में परिवर्तित नाम के प्रकाशन की प्रति लागू होने की दशा में यदि आपने नाम या उपनाम अपना बनाया है, कुछ भी चेंज कर लिया है, तो उसके लिए आपको इसमें जरूरी ये दस्तावेज होना है। मतलब आपको दस दस्तावेज जरूरी हैं और इसकी आपको एक एक प्रति अपनी जेरोक्स करा के घर में रख लेनी, एक प्रति आपको वहां ले जानी पड़ेगी। तो कुल मिला के टोटल हम बात करें तो आपको तीन प्रतियां लगेंगी, ठीक है। अब सेकंड काउंसलिंग से संबंधित एक्चुअल में ये जो महत्वपूर्ण जानकारी थी, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, इतना इतना इस इस डेट को होना है। इसके अलावा भी आपके मन में कोई भी डाउट होता है, कोई भी परेशानी होती है, तो सेकंड काउंसलिंग से संबंधित आप मुझे कॉल या मैसेज कर सकते हैं, बता सकते हैं। मैं आपको पूरी कोशिश करूंगा कि हंड्रेड परसेंट आपकी हेल्प की जाए। यदि आपको और भी समस्या होती है तो देखिएगा यहाँ पर लिखा है।
एमपी ऑनलाइन द्वारा निर्धारित प्रक्रिया शुल्क जो है वो देय होना है। अभ्यर्थियों को ऑनलाइन जो प्रक्रिया रहेगी, जिज्ञासा, समस्या, कोई भी समाधान की जरूरत है, zero seven double five six seven two zero two double zero पर प्रातः साढ़े आठ बजे से लेकर रात्रि साढ़े आठ बजे तक आप संपर्क कर सकते हैं। कोई भी परेशानी है तो आप इसमें जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में और कुछ आपको लगता है तो मैं आपको बता दूंगा। अतिथि शिक्षकों से रिलेटेड है उसको अपन दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि इसमें डिस्कस करने से ज़रूरत नहीं है। आपको जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो मैंने बता दी है और ये अच्छी खबर है और बहुत ही जल्दी आपकी सेकंड काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है। लेकिन यदि सेकंड काउंसलिंग में आपको पद वृद्धि होती है, इक्यावन हज़ार पद नहीं होते हैं तो कम से कम बीस हज़ार पदों पर हो जाती है, तो हंड्रेड परसेंट आपको फायदा होगा। अभी भी आप लोग जाग सकते हैं, आप लोग समझ सकते हैं। यदि आप लोग अभी नहीं जागे तो कुछ भी नहीं होगा। आप समझ रहे हैं सरकार की स्थिति अभी बड़ी ख़राब है और स्टूडेंट्स भी नहीं इस बात को समझ रहे। यदि आप अपने हक के लिए नहीं लड़ सकते हैं तो सारी चीज़ें बेकार हैं, कोई दूसरे आपको हक के लिए नहीं लड़ेंगे, आपको खुद लड़ना होगा, खुद आगे आना होगा, तभी आपको नौकरी मिल पाएगी। सिंपल सी बात है, ठीक है।